नम्शकार जस्वीत तेशे चैनल पे आप सब भेनों का प्यार बरा स्वाकता है अज हम आपके लिए बहुत सुंतर सा डिजाइन बनाने वाले हैं यह जो डिजाइन है इसको आप किसी पी प्रजेक्ट में डालिए लेडी स्वेटर में काड़ी घंड में जैकट में स्वेटर में तो डाल सकते हैं और इस डिजाइन को बनाना बहुत असान है इसको दस नमबर पे बना रहे हैं और आठ स्लाइग का ही डिजाइन है बौडर आप कोई भी बुनिये और आप मेरी वीडियो को देखिए लाइक और सब्सक्राइब जूरूर करें तो चलिए फ्रेंड यह हमने जो फंदे लेने है वो 11-11 फंदे है बट हमने दो फंदे आगे लेने है दो फंदे लास्ट में लेने है उसके बाद फिर हमने चार फंदे उल्टे और चार फंदे इदर से उल्टे फिर हमने साथ फंदे लेने है सीधे मतलब उल्टे और फिर चार फंदे पीच में सी सीधे फिर ऐसे साथ सार फंदे अभी हम जब बनाएंगे तो आपको काउंट करा देंगे तो उसके लिए हम पहले एक सीधा फंदा लेंगे दूसरा भी सीधा फंदा दो फंदे सीधे हर बार बुनेंगे फिर हम थ्रेड अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे उल्टे बुनें तीन और एक चार ठीक है ऐसे बुनना है फिर त्रेड अपनी तरफ करेंगे और सेवन फद्दे उल्टे बुनेंगे दो तीन चार पांच छे साथ त्रेड पीछे फोर फद्दे सीधे फिर सेवन फद्दे उल्टे एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ फद्दे उल्टे बुन लिए फिर हम चार फद्दे सीधे बुनेंगे दो तीन चार तो जितने आपके परजेक्ट में फद्दे हैं उसे हिसाब से आपने ऐसे बुनना है साथ फंदे उल्टे, चार सीधे, साथ उल्टे, चार सीधे, साथ उल्टे, चार सीधे ऐसे बुनते जाएए लेकर लास्ट में आपने जैसे ही चार फंदे सीधे बुने तो फोर फंदे उल्टे बुनने है फिर दो, तीन, चार और दो फंदे सीधे बुनने है ऐसे हमने पूरे डिजाइन को अपड़े फंदों के हिसाब से डालना है परजग्ट को और टोटल फंदे जो हैं वो हमने आपको बता दिये हैं अब बैक साइड में जाना है और बैक साइड में हमने कुछ ली करना बस सिंपल सा एक काम करना है उल्टे पर उल्टे सीधे तो चार उदर उल्टे थे तो इधर सीधे हो जाएंगे बैक साइड में फिर चार उल्टे और अब वो 7 पंदे सीधे तो ऐसे हमने सीधे पे सीधे उल्टे पे उल्टे बढ़ाते हुए अपनी पूरी स्लाई कम्प्लीट कर दी है ऐसे फिर एक, दो, तीन, चार चार उल्टे, साथ सीधे तो ऐसे हमने बैक साइड बुल ली है जो देखिए फ्रेंड हमने दो स्लाई बुल ली है अब हमने क्या करना है अब थर्ड स्लाई है दो सीधे तीन फंदे उल्टे बनाएंगे और यह जो चार सीधे है इसमें से एक सीधा और एक उल्टा दोनों का दो का एक करेंगे ठीक है उसके साथ जाली डालेंगे और दो फंदे सीधे बनेंगे सीधे में से फिर जाली डालेंगे और इस सीधे फंदे को इस उल्टे फंदे के साथ दो का एक करेंगे ऐसे ऐसे आएगे अब जहां आप चार फंदे थे आप तीन फंदे हैं उल्टे जहां हमारे एक सीधा फंदा और एक उल्टा दो का एक किया था जाली डाली और बीच वाले दो फंदे सीधे बुनें फिर जाली डाली दो का एक किया अब बीच में हमारे पाँच फंदे रह जाएंगे उल्टें एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच फंदे उल्टे बुनने के बाद फिर हमने यह जो कूर फंदे सीधे हैं, दो का एक करेंगे, ऐसे, जाली जालेगे, दो फंदे सीधे, फिर दो का एक करेंगे, सीधे और उल्टे को, फिर पांच फंदे उल्टे फिर दो का एक करेंगे जाली डालेंगे दो फंदे बीच में सीधे बुनेंगे और फिर दो का एक करेंगे लेकिन उससे पहले जाली डालेंगे और पड़ताते हुए फंदे को दो का एक करेंगे लास्ट में तीन फंदे हमारे simple आएंगे और दो फंदे सीधे आएगे हर बार जो आपको last में भुनेंगे थर्ड स्लाई होगी अब fourth स्लाई में आते हैं तो fourth स्लाई हम उल्टे पे उल्टे सीधे पे सीधे दो उल्टे अब तीन सीधे आएंगे एक उल्टा ये वाला जाली वाला बी उल्टा पीछे से ऐसे बुल लेंगे बीच वाले दो बी उल्टे फिर जाली वाला उल्टा फिर उसके साथ वाला उल्टा और साथ में ये पांच फंदे अब सीधे आएगे तो ऐसे हमने बहुत ही असान है उल्टे पे उल्टा सीधे पे सीधा जो देखिए तो ऐसे बुनते होई हम पूरी स्लाई कम्प्लीट करें जो देखिए ट्रेंड चार स्लाई में डिजाइन ऐसा बना है अब आते हैं पांचवी स्लाई में तो पांचवी स्लाई में हमने क्या करना है दो फंदे तो सीधे हैं तो सीधे ही अपनी तरफ अब ये दो फंदे उल्टे बुनेंगे फ्रेड पीछे अब फिर जहां दो काई करेंगे उल्टा और सीधा दो काई किया जाली डाली एक सिंपल फंदा बुना ऐसे और ये जो फंदा बुनना है ना हमने जाली डालते हुए तो जैसे ही हमने दो काई किया अब ये दो बीज वाले सीधे रखने है लेकिन जो जाली वाला फंदा है इसको उल्टा बुनना है बट कैसे फ्रेड आगे करेंगे जाली भी डालेंगे और इसको उल्टा बुनेगे फिर थ्रेड पीछे ये दो बीज वाले सीधे हैं तो सीधे ही बुनेंगे थ्रेड अपनी दरफ इसको उल्टा बुनेंगे उल्टा बुन लिया अब थ्रेड पीछे जाली भी डालेंगे और जहां दो का एक करेंगे ऐसे फिर बीज में पहले पांच फंदे थे उल्टे अब तीन फंदे रह जाएंगे अब फिर हमने दो का एक करना है उल्टा और सीधा दो का एक या जहां हम जाली डालने के लिए आगे को फंदा लाके ऐसे गुमाएंगे और एक उल्टा बुनेंगे त्रेड पीछे दो सीधे जहां जाली नहीं डली थी पहले तो हमने बना दी अब इस फंदे को उल्टा बुनेंगे अब फिर जहां फ्रेड पीछे जाली डालते हुए दो का एक करेंगे ऐसे हमने इस डिजाइन को बनाना है जैसे जहां बना दिया वैसे ही जहां और वैसे ही यहां भी बनाना स्फ़स्टीन को टाना स्फ़स्टीन को भी King जह जकी को र entonces इस इस महां प्रदस्टीupa अजर आड Ee झाली गजकेशों बस्ते हäसी जहां जक्ष़स्टीन को आजकी ख जहीं को एक बनाना वीया Voll आप 6 राई है, 6 राई को हम उल्टे पे उल्टा, सीधे पे, सीधा बना के, कम्प्लीट करेंगे तो देखे, फ्रेंड स्टिक स्लाई में डिजाइन बना है, अब आप 7 स्लाई में आएंगे, तो दो फंदे तो हम सीधे ही लेंगे है न, अब एक फंदा उल्टा आ जाएगा, ठ्रेड पीछे, जहां दो का एक आएगा, एक सीधा फंदा, एक उल्टा, दो का एक करेंगे, जहां पर जाली डालेंगे, ऐसे अपनी तरफ और दो उल्टे बना देंगे, एक जाली याला पहले उल्टा, अब इसको भी उल्टा, बैक साइड से एक फंदे उल्टे ही आएंगे, फिर बीच के दो सीधे आएंगे, थ्रेड अपनी तरफ दो उल्टे आएंगे, एक ए जा एक करेंगे फिर एक फंदा उल्टा आ गया फिर वैसे ही करेंगे दो का एक फ्रेड अप जाली डाली दो फंदे उल्टे दो सीधे दो उल्टे फ्रेड पीछे जाली डाली दो का एक या ऐसे हम इस डिजाइन को बनाते जाएंगे एक उल्टा लास्ट में एक उल्टा दो सी तो हमारा जे डॉला डिजाइन भी कंप्लीट हो गया साथ मी स्लाई अब आते हैं आठ मी स्लाई में आठ मी स्लाई में उल्टे पे उल्टे सीधे पे सीधा दो उल्टे एक सीधा बाकी सारे फंदे उल्टे फिर एक सीधा यह जो फंदे दिख रहे है न उल्टे आएंगे एक सीदा बाकी उल्टे एक सीदा उल्टे एक सीदा और ऐसे हम 8 मी स्ला Ayy complete करेंगे अब इन्हीं 8 स्लाई को हमने फिर repeat करना हं कैसे दो सीदे फंदे हैं तो सीदे ही बनाएंगे उसके बाद हमने फिर्ट एक किया था तल्एट अपनी तरफ चार फंदे उल्टे दो तीन और चार फंदे हमने उल्टे बना दिये फिर हमने चार फंदे सीधे बनाने है, दो तो बीच वाले हैं, दो साइट डूम लें, एक, दो, तीन, और चार ये देखिए, चार फंदे सीधे बना दिये, अब साथ फंदे हमने उल्टे मनाने है, तो जहां से थ्रह डागे करेंगे, एक, दो, तीन, बीच वाला एक, चार, फिर पांच, फिर जाली यला छे, फिर तो सात फंदे हमारे दो, चार चे सात इल्टे अब फिर हमने फोर फंदे सीधे बनाने हैं, एक, दो, तीन, चार,mitt चार, चार फंदे सीधे बना दिये, फिर तरद आगे, फिर 70 फंदे उल्टे, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ फिर 4 फंदे सीधे एक, दो, तीन, चार चार फंदे सीधे, लास्ट में 4 फंदे उलके तीन और ये लास्ट चार फ्रेड पीछे, दो फंदे सीधे एसे हमारा फिर design स्टार्ट हो गया और ऐसे design आके आके आप बनाते जाए हम आपको दिखाते हैं हमने आके-आके और design बनाया है बहुत सुन्दर बनके आया है तो चलिए इस design को बनाये और अपने view हमारे साद शेयर कीजिए design बहुत प्यारा है उल्टी साइड में देखिए सीधे पर सीधे उल्टे पर उल्टे आते हैं तो जब जे डिजाइन बन जाता है बहुत सुन्दर लगता है तो चलिए फ्रेंड अपने जैक्ट में डाले इसको अगर आप डार्क कलर में भी इसको डालेंगे तो बहुत संदर बनके आएगा तो मुझे मीड है कि आपको जी डिजाइन बहुत पसंद आएगा अगर आपको जी डिजाइन अच्छा लगेगा तो आप हमें लाइक एंड सबस्क्राइब जूर कर ली जगेगा तो कोई और नया डिजाइन लेके आएंगे आपके साथ तो चलिए फैन मिलते हैं किसी अच्छे परजेक्ट के साथ किसी अच्छे डिजाइन के साथ तब तक टेक एर बाई बाई